लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने शनिवार को अपने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की। इस लिस्ट में दिल्ली से पाँच उम्मीदवारों के नाम घोषित किए गए हैं, जिनमें से चार मौजूदा सांसदों के टिकट काटकर नए चेहरों को मौका दिया गया है। जिन सांसदों का टिकट कटा है, उनमें दक्षिणी दिल्ली के सांसद रमेश बिधूड़ी भी शामिल है। टिकट कटने का दर्द बिधूड़ी के चेहरे पर साफ देखा गया। जब मीडिया ने बिधूड़ी से बात की तो उन्होंने इशारों इशारों में नए उम्मीदवार पर निशाना साधते हुए कहा कि कई बार बाहर से आए मेहमानों के लिए नई चादर बिछाई जाती है, जबकि घर के लोग पुरानी चादर पर ही सोते हैं। रमेश बिधूड़ी ने कहा, पार्टी हाईकमान ने क्या सोचा होगा यह उनकी नॉलेज में होगा। बड़ी पार्टी है, परिवारों की पार्टी नहीं है। हम लोग विचार के लिए लड़ने वाले लोग हैं, कार्यकर्ता है हम लोग। पार्टी में लोग आते हैं बाहर से तो उनके लिए जैसे मेहमान घर में आता है, उसी तरह नई चादर बिछाई जाती है। परिवार के लोग पुरानी पर सोते हैं कि आज मेहमान आया है, इसलिए परिवार के लोगों को मजबूत दिल करके मान सम्मान करके रखना होता है। बिधूड़ी ने आगे कहा, कभी-कभी मेहमान के लिए साफ सुथरी सफेद चादर बिछानी पड़ती है, यह तो मेहमान है, हम तो घर के लोग हैं, घर की इज्जत रखनी है, घर के विचार को आगे बढ़ाना है, घर के मान सम्मान को बढ़ाना है, उसके लिए काम करना है और उसके लिए काम करने वाले हम लोग हैं। वहीं दिल्ली की चांदनी चौक लोकसभा सीट से टिकट न मिलने के बाद बीजेपी ने निवर्तमान सांसद और पूर्व मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने सक्रिय राजनीति छोड़ने का भी ऐलान कर दिया है। एक्स पर अपने पोस्ट में डॉक्टर हर्षवर्धन ने लिखा है कि सेवा ही उनका धर्म रहा है। उन्होंने लिखा कि गरीबों और जरूरतमंदों की मदद करने की खातिर ही मैंने कानपुर के जीएसवीएम मेडिकल कॉलेज से पढ़ाई की। उन्होंने ये भी लिखा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अंत्योदय नीति से वो बहुत प्रभावित रहे हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन ने लिखा है कि आरएसएस के तब के नेतृत्व के कहने पर मैं राजनीति में आया। उन्होंने लिखा कि मुझे राजनीति में लाने में आरएसएस इसलिए सफल रही क्योंकि मुझे गरीबी, बीमारी वगैरह से लड़ना था। डॉक्टर हर्षवर्धन ने लिखा कि बिना किसी खेद के उनको कहना है कि आम आदमी की सेवा में शानदार पारी खेली। यह काम दिल्ली और केंद्र की सरकारों में स्वास्थ्य मंत्री बनकर किया। उन्होंने लिखा कि मुझे यह खास मौका मिला कि मैंने पहले भारत को पोलियो मुक्त कराने की दिशा में काम किया और फिर कोविड की बीमारी के दौरान जनता की सेवा की। बीजेपी नेता डॉक्टर हर्षवर्धन ने लिखा कि भगवान राम ने मुझे आशीर्वाद दिया कि मैं लोगों की जान बचा सकूं। उन्होंने पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं, फैंस और समर्थकों को धन्यवाद दिया और अंत में कहा, मुझे वादे निभाने हैं और सोने से पहले मीलों का सफर तय करना है। इसके साथ ही उन्होंने लिखा कि दिल्ली के कृष्णा नगर में ईएनटी क्लिनिक मेरा इंतजार कर रहा है। क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।